And welcome you all at Indo Pathshala. आज का टॉपिक है हमारे पास हिस्ट्री, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हमारे पास पहला क्वेश्चन देखेंगे, which one of the following is more probable regarding the Harappa script. तो भाई क्या संभावित है इसमें से? ये पहला इसका आंसर है कि ये एक पिक्टोग्राफिक लिपि के बारे में यहाँ पे बात कर रहे हैं, यानी कि इसमें जो हम भाव चित्रात्मक शैली देखते हैं ये उसके बारे में है। और जो लिखा गया है ये बॉस्ट्रोफेडॉन स्टाइल में लिखा गया है, यानी कि दो तरफा राइटिंग। दो तरफा किस तरह से, ये लोग यहाँ से लिखना चालू करते थे पेज के, पहले ऐसे जाते थे, फिर यहाँ से ऐसे आते थे, फिर यहाँ से ऐसे जाते थे, फिर यहाँ से ऐसे आते थे। ओके, तो इसी को कहते हैं बॉस्ट्रोफेडॉन स्टाइल। ओके, यहाँ ये मैंने आपको बता ही दिया है कि जो इनकी शैली थी ये कैसी थी, भाव चित्रात्मक शैली थी, यानी कि चित्रों के द्वारा इसमें समझाया गया था। और लगभग 400 से 500 साइन और लोगों सिंबॉलिक भाषा के रूप में, लोगों के रूप में देखने के लिए मिलते हैं इनकी स्क्रिप्ट के अंदर। आ, ये तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास the great bath was found in, तो ये मिला था हमारे को मोहनजोदारो के अंदर। B is the correct answer. इसके बारे में यहाँ पे सब कुछ लिख दिया है, इसको आप देख सकते हो। ये फेमस था बिल्डिंग, ये फेमस बिल्डिंग थी कहाँ पे आपकी, मोहनजोदारो के अंदर। इसके अलावा मोहनजोदारो जो है ये सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टाउन था आपका हड़प्पा सिविलाइजेशन का, ठीक है। लरकाना डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये पड़ता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है लरकाना डिस्ट्रिक्ट के ऊपर, ठीक है। और ये कहाँ पड़ता है, सिंध के अंदर पड़ता है, जो कि फ़िलहाल में आपका पाकिस्तान के अंदर है। वर्ड जो है मोहनजोदारो, उसका उसका मतलब होता है मुर्दों का टीला, ठीक है, माउंट ऑफ the dead. जो ग्रेट बाथ है ये 12 मीटर लॉन्ग, 7 मीटर चौड़ा और 3 मीटर गहरा है, इसको आपको याद रखना है। इसमें साइड में रूम भी बनाए गए थे चेंज करने के लिए, और ये बिलीव किया जाता था जो ग्रेट बाथ है इसको सर्व किया जाता था रिचुअल बाथिंग के तौर पे, ठीक है। जब भी वहाँ कोई बड़ा अनुष्ठान वगैरह होता था ना, तब इस, इस मतलब इस ये लोग इस स्विमिंग पूल का इस्तेमाल करते थे और उसके बाद वहाँ जाते थे पूजा करने। नेक्स्ट है which emperor has been called Napoleon of India, तो ये बोला जाता है आपका समुद्रगुप्त को, ठीक है। A is the correct answer. यहाँ पे देख सकते हो समुद्रगुप्त, ये समुद्रगुप्त ये ग्रेटेस्ट रूलर थे गुप्ता डायनेस्टी के, इनको नेपोलियन कहा जाता था। और ये कहा था किसने, वी ए स्मिथ ने। और इसी को फॉलो किया, मतलब जो ये जो राजा थे समुद्रगुप्त, ये फॉलो करते थे वैष्णविज्म को। ओके, नेक्स्ट है the first metal discovered by man was, तो ये था आपका कॉपर, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो कॉपर ये वन ऑफ those metals में आता है जिसको जो इंसान है उसने शुरुआत में इस्तेमाल करना शुरू किया। कॉपर की जो खोज होती है वो होती है आपकी 9000 BCE में। इसके अलावा हम देखेंगे जो अदर मेटल्स हैं जो यूज़ किए गए प्री हिस्टोरिक टाइम में, वो थे आपके गोल्ड, सिल्वर, टिन, लेड और आयरन, ठीक है। कॉपर को केमिकली अगर हम देखें तो इसको कैप्रम बोला जाता है, इसका सिंबल जो है वो है सी यू, और इसको रेडिश ब्राउन मेटल के कलर में हम देखते हैं।
ओके, नेक्स्ट है हमारे पास which was a major port of Indus valley. तो इंडस वैली का मेजर पोर्ट है आपके पास लोथल, जो कि गुजरात के अंदर है। हम अगर लोथल की बात करें तो लोथा, लोथल जो है ये ओनली साइट है जिसको एक्सकवेट किया गया है ओनली पोर्ट टाउन के रूप में, ठीक है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में सिर्फ यही एकमात्र शहर था जो कि पोर्ट टाउन था, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो, अ, जो लोथल है इसके ये कौन-कौन सी नदियों के बीच में है, साबरमती रिवर और ट्रिब्यूटरी है किसकी, भोगवा रिवर की। तो आपको साबरमती रिवर और भोगवा रिवर दोनों याद रखना है। वहीं आप बात करोगे लूसन की, तो लूसन में भोगवा रिवर मेंशन है। ओके, राइस कल्टीवेशन के बारे में अगर हम बात करते हैं हड़प्पा में तो वो लोकेशन आती है आपकी लोथल ही। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस संगठन ने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया है? तो करेक्ट आंसर है आपके पास आर्य समाज, ठीक है। आर्य समाज के बारे में आप देखोगे तो इसके जो फाउंडर थे वो थे स्वामी दयानंद सरस्वती। इन्होंने बोला था वेदों की ओर लौटो, ठीक है। 1875 में उन्होंने शुद्धि आंदोलन की शुरुआत की थी बॉम्बे के अंदर, ठीक है। और वो वापस से लोगों को कन्वर्ट करना चाहते थे हिंदुइज्म के अंदर, जो लोग इस्लाम और क्रिश्चियनिटी को फॉलो करने लगे थे, ठीक है। यहाँ पे सारा लगा दिया, इसके बारे में आप देख सकते हो, आर्य समाज, दयानंद सरस्वती। क्वेश्चन है हमारे पास, who of the following said good government is no substitute for self government. तो ये भी बोला था आपका स्वामी दयानंद सरस्वती ने, C is the correct answer. अच्छा ठीक है, यहाँ पे इसको, अ, इसको ऐसे में समझो आप, ये सी है, ठीक है, C is the correct answer. इसकी आप डेफिनेशन के बारे में देखेंगे यहाँ पे कुछ, तो दयानंद सरस्वती ने ही बोला था कि जो गुड गवर्नमेंट है उसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं होता है सेल्फ गवर्नमेंट के लिए, ठीक है। और इसी पे उन्होंने बोला था जो आर्य समाज की उन्होंने स्थापना की है, ये कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ये सिर्फ स्प्रेड करेगा, ये वर्क करेगा आपके नेशनलिज्म को लेकर के देश के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है what was the minimum marriageable age fixed under Sharda act for boys and girls. तो इसका करेक्ट आंसर है आपके पास बी, 14 साल लड़कियों के लिए और 18 साल लड़कों के लिए। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929 में पास हुआ था और इसमें फिक्स की गई थी लड़कियों की एज 14 साल, लड़कों की एज 18 साल, विच वाज लेटर अमेंडेड 18 से 21। ओके, और इसी को हम लोग शारदा एक्ट के रूप में जानते हैं और ये टोटली बेस्ड था आपके, अ, हरबिलास शारदा इनके नाम के ऊपर। और इनको जनरली जाना जाता है कि इन्होंने बहुत वर्क किया था चाइल्ड मैरिज को ख़त्म करने के लिए 1929 में, ठीक है। और साथ में इनके साथ जो इनका साथ दे रहे थे वो थे राजा राम मोहन रॉय। नेक्स्ट है आपके पास who among the following was the founder of Dev Samaj. तो देव समाज के संस्थापक हैं आपके पास शिव नारायण अग्निहोत्री, ये इंपॉर्टेंट है याद रखना, ठीक है। यहाँ पे इनकी फोटो लगी हुई है। देव समाज ये एक रिलीजियस और सोशल रिफॉर्म सोसाइटी थी जिसकी स्थापना की गई थी फरवरी 1887 में। फिलहाल आप फरवरी याद मत रखना, 1887 याद कर लेना। लाहौर के अंदर की गई थी पंडित शिव नारायण अग्निहोत्री के द्वारा। इनको भगवान देवात्मा भी कहा जाता था, ठीक है। इनका टाइम पीरियड यहाँ पर है, ये कब कब तक कितना जिए हैं, ठीक है। इसके अलावा he was a former follower of Brahmo Samaj. Okay, नेक्स्ट है which one of the following was the author of Gulamgiri. ठीक है, गुलामगिरी के लेखक कौन थे? तो करेक्ट आंसर आपके पास ज्योतिबा फूले। तो यहाँ पे ज्योतिबा फूले जी की फोटो लगी हुई है। Mahatma Jyotirao Phule whom Ambedkar consider his guru. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। और इन्होंने लिखी थी आपकी क्या, Gulamgiri. It is one of the first critiques of the caste system. तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ये जाति व्यवस्था के बारे में पहली बार आलोचना इसी के अंदर की गई थी, गुलामगिरी। ठीक है, और ये मराठी में लिखी गई थी। तो यहाँ पे याद रखना कि जो गुलामगिरी है इसको इंग्लिश में लिखा था, तो इंग्लिश में इसका नाम था स्लेवरी। ठीक है, गुलामगिरी का नाम क्या रखा गया था, स्लेवरी। नेक्स्ट है आपके पास who was known by the nick name Lokhitwadi. तो लोकहितवादी कहते थे हम लोग गोपाल हरि देशमुख को। ठीक है, नेक्स्ट है किस वर्ष में सहमति की आयु अधिनियम पारित किया गया था? तो करेक्ट आंसर है आपके पास बी अठारह सौ इक्यानवे के अंदर। ओके, तो चलो देखते हैं इसके बारे में। सबसे पहले आप देखेंगे कि बहराम जी एम मालाबारी ये ग्रेटेस्ट पारसी थे और सोशल रिफॉर्मर भी थे नाइनटीन सेंचुरी के, और उन्होंने एडिट किया था सर्कुलर अगेंस्ट चाइल्ड मैरिज की। ठीक है, और वो सपोर्ट करते थे विडो रीमैरिज को भी, और उन्हीं के टाइम पर पास किया गया था, उन्हीं के एफर्ट से पास किया गया था age of consent act 1891। Next है हमारे पास who among the following prominently fought for and got widow remarriage legalised. तो ये थे आपके बी ईश्वरचंद्र विद्यासागर। नेक्स्ट है किसने कहा था कि अगर भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें भगवान के रूप में बिल्कुल नहीं पहचानूंगा? करेक्ट आंसर है आपके पास बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, नेक्स्ट है सिंध का युद्ध कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है 712 एडी, एडी यानी कि अन्ना डोमिनी। विच शक रूलर यानी कि शक है ये, which Shaka ruler was responsible for important irrigation works in Saurashtra. ठीक है, तो ये था आपका रुद्रदामन। यहाँ पे आप देख सकते हो ये शक रूलर था रुद्रदामन, रुद्रदामन ये रिस्पॉन्सिबल था आपका इंपॉर्टेंट इरिगेशन वर्क करवाया था इसने सौराष्ट्र के अंदर। और इसकी जो मिलिट्री थी, इसकी अचीवमेंट की अगर हम बात करें तो इसने अपनी टेरिटरी को फैलाया था, जूनागढ़ तक फैला दिया था इसने। ठीक है, और ये सब रिटर्न फॉर्म में हमारे को 150 एडी में देखने के लिए मिल जाता है। It is the first major inscription to be written in Sanskrit. Okay, next है मौर्य वंश का अंतिम शासक जिसकी पुष्यमित्र शुंग ने हत्या कर दी थी, उसका कमांडर इन चीफ कौन था? करेक्ट आंसर है आपके पास सी बृहद्रथ। ओके, नेक्स्ट है फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, तो करेक्ट आंसर है Chandragupta second. Okay, Chandragupta second Fahien की बात करेंगे तो ये चाइनीज पिलग्रिम था, उसने विजिट किया था इंडिया को चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम पर। ठीक है, और उसने ट्रैवल किया था बाय फुट, चाइना से इंडिया तक वो पैदल आए थे और सी रूट से वापस गए थे। नेक्स्ट है अष्टाध्यायी के लेखक कौन हैं? तो अष्टाध्यायी के लेखक हैं आपके पाणिनि। ओके, पाणिनि यहाँ पे बैठे हुए लिख रहे हैं, Ashtadhyayi was written by Panini. इसके बारे में आप देखोगे तो Panini was an ancient Sanskrit philologist, ठीक है, ग्रामेरियन थे और बहुत बड़े स्कॉलर भी थे।
उनको फादर ऑफ लिंग्विस्टिक के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट है आपके पास आचरांग सूत्र निम्नलिखित में से किस धर्म से जुड़ा हुआ है? तो आचरांग सूत्र जुड़ा हुआ है आपका जैनिज्म से। क्वेश्चन है आपके पास who among the following had written Raja Rajavali Pataka. ठीक है, राजावली पताका ये किसने लिखी थी आपकी? पंडित प्रजा भट्ट ने। ठीक है, D is the correct answer. Next है हमारे पास which of the following was the author of C U की। तो सी यू की लिखा था आपका हुएन सांग ने। ठीक है, सी यू की की हम बात करें तो ये भी चाइनीज पिलग्रिम थे, मॉन्क थे, स्कॉलर थे, इनका नाम था हुएन सांग और ये रिजाइड किए थे इंडिया के अंदर सत्रह सालों तक और इन्होंने सर्च किया था बुद्धिस्ट टेक्स्ट को बहुत deeply. He visited Kannauj during the period of Harshavardhana. Okay, next है मौर्य प्रशासन में निम्नलिखित में से कौन सा आय का मुख्य स्रोत था? तो उसका करेक्ट आंसर है आपके पास डी, ठीक है, लैंड रेवेन्यू। यहाँ पे आप देख सकते हो तो जो इनका मेन सोर्स था इनकम था वो था इनका लैंड रेवेन्यू। ठीक है, नेक्स्ट है which Chinese traveller came in India during the reign of Harshavardhana. तो ये था आपका डी, हुएन सांग, इसको हमने पीछे भी देखा भी है। हुएन सांग ये यहाँ पे सत्रह सालों तक रहा था, इसने बुद्धिस्ट टेक्स्ट को पढ़ा था बहुत डीपली। ओके, नेक्स्ट है which among the following river is most described in Rigveda. तो ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा नदी का जो उल्लेख है वो है आपकी सिंधु नदी। यहाँ पे आपको याद रखना है जो सिंधु रिवर है इसको सबसे ज़्यादा बार मेंशन किया गया है और सबसे प्रोमिनेंट रिवर की अगर हम बात करें तो वो थी आपकी सरस्वती। ऋग्वेद के अंदर सरस्वती रिवर को बताया गया है कि ये यमुना के ईस्ट में थी और सतलुज के वेस्ट में थी। ठीक है, नेक्स्ट है दस राजाओं का युद्ध यानी कि दशराज्ञ युद्ध किस वेद में लड़ा गया था? तो ये बात हो रही है आपकी ऋग्वेद की। आपको याद रखना है कि ऋग्वेद के सातवें मंडल में दशराज दशराज्ञ युद्ध के बारे में मेंशन किया गया है। कौन से मंडल में? सातवें मंडल में। नेक्स्ट आपके पास निम्नलिखित में से किसने भारत में सबसे शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए? तो ये थे आपके कुषाण। ठीक है, कुषाण डायनेस्टी की बात डायनेस्टी की हम बात करेंगे तो ये इनको जाना जाता है प्योरेस्ट गोल्ड कॉइन्स के इन्होंने जारी किए थे। कुषाण के बारे में बात करें तो Indo Greek rule in north west India में इन्होंने अपना रूल किया था। ठीक है, नॉर्थ वेस्ट के अंदर यहाँ पे इनका जो मैप के थ्रू आप देख सकते हो, अगर मैं इसको थोड़ा जूम करके आपको दिखा दूँ, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो कुषाण एम्पायर के बारे में। ठीक है, ये रहा पूरा इनका एरिया। ओके, नेक्स्ट है आपके पास बिंबिसार का दूसरा नाम क्या था? तो बिंबिसार का दूसरा नाम था आपके पास श्रेणिका। ठीक है, श्रेणिका, श्रेणिका को याद रखना। As per Jain literature Bimbisara who was real founder of Haryanka dynasty, इसको हम लोग श्रेणिका के नाम से भी जानते हैं बुद्धिस्ट सॉरी जैन लिटरेचर के अंदर। नेक्स्ट है who is the father of pre historic archaeology in India. तो प्रागैतिहासिक पुरातत्व का जनक कहते हैं भारत में रॉबर्ट ब्रूस को। ठीक है, इनके बारे में आप देख सकते हो, रॉबर्ट ब्रूस फूट, ये ब्रिटिश जियोलॉजिस्ट थे, साथ में आर्कियोलॉजिस्ट भी थे, जिनको अक्सर कंसिडर किया जाता था founder of the study of pre history of India. Okay, next है, निम्नलिखित में से किस देश में विश्व का पहला तेल चित्र पाया गया है? ठीक है, तो ये मिलता है आपका अफगानिस्तान के अंदर। यहाँ पे इस फोटो को आप देख सकते हो, वर्ल्ड्स फर्स्ट ऑयल पेंटिंग ये फाउंड की गई थी बामियान केव्स इन अफगानिस्तान के अंदर। नेक्स्ट है आपके पास, among the following from which place the Roman coins have been found, तो ये मिले हैं आपको अरिकमेडु के अंदर। ठीक है, एंशिएंट रोमन कॉइन्स के बारे में बात करें तो कोस्ट लाइन, कोस्टल टाउन था अरिकमेडु तमिलनाडु के अंदर, वहाँ पे देखने के लिए हमें मिलते हैं। आर्कियोलॉजिस्ट ने इनको खोजा था, 2100 साल पुराने ये हैं ये, ठीक है, रोमन, रोमन कॉइन्स जो हैं, and have 5 Roman coins used 1700 years ago. तो इतने पुराने पुरानी चीज़ें हैं जो अभी खोजने को हमारे को मिली हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन मत्स्य राज्य के संस्थापक थे? तो मत्स्य के थे आपके विराट। ओके, तो Matsya was one of the 16 Mahajanapadas, इनको मेंशन किया गया है बुद्धिस्ट टेक्स्ट अंगुत्तर निकाय के अंदर, और जो इसके फाउंडर थे वो थे विराट। ठीक है, इनको, अ, it consisted the present day Alwar, Jaipur और भरतपुर। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। नेक्स्ट है आपका, what was a high level businessman called in sixteen century BCE? तो ये किसको कहा जाता था? ये थे आपके सेठी। ठीक है, during six century BCE the development of towns helped the development of trade in and commerce. तो खैर जाहिर सी बात होती है, और वहाँ के जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते थे उनको हम लोग सेठी कहते थे। नेक्स्ट है, when did the battle of Hydaspes take place? तो ये हुआ था आपका six, three hundred twenty six B C के अंदर। तो इसके अंदर यहाँ पे लिखा गया है, ये लड़ा गया था आपका अलेक्जेंडर और किंग पोरस के बीच में। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो आप, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में काल, काल भ्राव ने शासन किया था? ठीक है, काल भ्रास यहाँ पे लिखा हुआ है, हिंदी में काल भ्राव होगा। ठीक है, अ, काल भ्रास ने रूल किया था कहाँ पे? तो ये था आपका तमिलनाडु के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हो ये रूल किया था काल भ्रास ने तमिलनाडु के अंदर। They were referred as a evil ruler as they overthrew innumerable kings. मतलब यहाँ पे कोई भी एक स्पेसिफिक आपको रूलर देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पे बहुत सारे रूलर्स थे। ठीक है, उन्होंने ब्रह्मदेव के राइट को जो था उसको ख़त्म कर दिया था, साथ में इन्होंने बुद्धिस्ट जो मोनेस्ट्रीज होती थी उसको पैट्रोनाइज किया था। Which of the following Chalukya king fought with the Yashovarman? तो ये था आपका विजयादित्य। ठीक है, A is the correct answer. और ये किसके बेटे थे? विजयादित्य बेटे थे आपके विनयादित्य के। ठीक है, यहाँ पे आपके बारे में पूरा, इनके बारे में देखने के लिए मिल जाएगा कि जो विनयादित्य थे उन्होंने रूल किया था 681 एडी के अंदर, और 696 तक इन्होंने जो है, अपना जो रूल है वो किया था, और ये बादामी के राजा थे। तो इन्हीं के बेटे थे विजयादित्य, जिन्होंने जिन्होंने लड़ाई की थी पूरे नॉर्थ इंडिया का जो शासक था, ठीक है, यशोवर्मन, उसके खिलाफ।
नेक्स्ट है, अशोक का कौन सा स्तंभ सभी स्तंभों में सबसे लंबा है? तो आंसर है हमारे पास डी, ठीक है, यानी कि जो सातवां पिलर है वो सबसे लंबा है। यहाँ पे आप देख सकते हो सेवन्थ पिलर एडिक्ट, ये एलोबरेट करता है works done by the Mauryan empire, Ashoka of Dhamma policy, ठीक है। इसके साथ ही ये stated all sects desires both self control and purity of mind. खैर वो सब हम बहुत बार पढ़ चुके हैं। सबसे लंबा कौन सा है? वो है आपका सातवां, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे होता है इस वीडियो का एंड, हम जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.